इसने मुझे मार, पहली बात तो इस्लाम कबूल कराया, मार मार के। मैं देश की जनता को कहना चाहती हूँ, उसने मेरा इस्तेमाल किया हीरो बनने के लिए, बॉलीवुड में आने के लिए।
कल कल के आरोप हाँ बोलिए बोलिए एक मिनट राखी।
आदिल ने कहा है कि प्रधानमंत्री जी को गुहार करेंगे। अब मैं बताती हूँ, मुमताज जी जो है उसके बेटे ने मुझे ताज में, यहाँ पे ताज में मेरे साथ ऐसे बैठ के ऐसे पूरा वीडियो वायरल किया था। बा-, वो बाइक चला रहा था, ट्रक से उसको उड़ा दिया आदिल ने। और आदिल ने मुझे बोला I love you जाना, मैं तो राखी को, I am living Rakhi in December. मेरे पास, मेरे पास पूरे ऑडियो है, मैं सबको भेजती हूँ। उसकी गर्लफ्रेंड को बोलता है, उसकी गर्लफ्रेंड ने बोला कि मैं पुलिस में जा रही हूँ, मैं पुलिस में जा रही हूँ, मैं पुलिस में जा रही हूँ।
बहुत पहले हो चुका है।
मैंने बोला था पहले भी, आपको सबको बोला था पुलिस में जा रही हूँ। उसकी गर्लफ्रेंड ने बोला, वहां पे ईरानी ने, तो इसने बोला I love you जाना, मैं तो राखी को, I am living Rakhi in December, I have all the ideas. उसने कहा कि you married to her, oh this is a fake bloody hell marriage, I want a wife like you. मैंने सबको भेजा है, सबको भेजा है।
चलो और
तो उसने सब झूठ बोला है, उसने मेरा इस्तेमाल किया है।
चलो कल के और कोई आरोप बचे हैं आदिल के? क्या आरोप?
मैं देश की जनता को कहना चाहती हूँ, उसने मेरा इस्तेमाल किया हीरो बनने के लिए, बॉलीवुड में आने के लिए, बिग बॉस में जाने के लिए।
कल कल के आरोप हाँ बोलिए बोलिए एक मिनट राखी।
उसने मेरे इनोसेंस का फायदा उठाया है। थर्टी थाउजेंड ना, जब मैं बिग बॉस में गई थी उसको दस लाख रुपए का चेक देकर गई थी मेरी माँ के इलाज के लिए। और वो जो उसने कहता ना कि देखो मुझे मम्मी बहुत प्यार करती थी, मेरी मासी यहाँ पीछे बैठी है, बिग बॉस वालों ने बोला था क्रिसमस आ रही है तो राखी का, अ, वीडियो बना के ना मम्मी के साथ भेज दो और मम्मी को बिग बॉस में लाना है। भाई उस हरामी ने क्या किया पता है, मेरी माँ बिग बॉस में आना चाहती थी मराठी में, मेरी माँ को नहीं लेकर आया, खुद तैयार होके आ गया। क्योंकि मैं तो अंदर, मुझे तो मुझे लगा मेरी माँ आ रही है, लेकिन ये खुद आ गया अंदर, मेरी माँ को नहीं लाया। मेरी माँ का सिर्फ वो क्रिसमस का जो था ना, मेरी क्रिसमस का वो वीडियो बना के कल आप लोगों को दिखा रहा था। मुझे आप प्रूफ दीजिए, अगर मैंने उसे धमकी दी है तो मुझे प्रूफ दीजिए। अब मैं बताती हूँ, मुमताज जी जो है, अ, मैसूर में मुमताज आंटी जो है, इनकी कुछ लगती है, उसके बेटे ने मुझे ताज में, यहाँ पे ताज में मेरे साथ ऐसे बैठ के ऐसे पूरा वीडियो वायरल किया था। उसको ट्रक से, बा-, वो बाइक चला रहा था, ट्रक से उसको उड़ा दिया आदिल ने। और आदिल ने मुझे बोला, मैं बिग बॉस में थी तो मैं उसको पैसा देकर गई थी, इसने रादिल हम लोग को खोलना था प्रोडक्शन हाउस, लेकिन इसने वो जो उसकी गर्लफ्रेंड है जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहती, आ,
बोलिए।
उन दोनों का प्रोडक्शन हाउस उन्होंने खोल दिया, उन्होंने उसके नाम का प्रोडक्शन हाउस खोल दिया। मेरे पैसों पे मेरी ऑफिस, मेरा हस्बैंड, मेरी ज़िंदगी ऐश कोई और कर रही है, आप समझ रहे हो। और मैं पैसे देकर गई थी, वो मेरे पास पूरे रूम बुक करने के पूरे प्रूफ है। कितनी कितनी लड़कियों के साथ होटलों में इन्होंने किया, वो सारे प्रूफ है, सारे वीडियो, सारे प्रूफ है मेरे पास।
पचास लाख रुपए सेटलमेंट करना चाहता
और मेरी माँ को, मेरी माँ को, मेरी माँ को इसने कभी पैसा नहीं दिया। मैं दस लाख रुपया देकर गई थी, मेरी भाभी ने हाथ जोड़ के, इसकी माँ कोमा में चली गई है, इसकी माँ कोमा में चली गई है, एक मिनट, इसकी माँ कोमा में चली गई है, पैसा दो।
उसके निकलते हैं।
ये फोन नहीं करता था बिल्कुल भी, भाभी का फोन नहीं उठाता था। और मेरी माँ कोमा से ऊपर चली गई। और शर्म आनी चाहिए, लानत है इसके, थूकती हुई इसके मुंह पे। कहता है, कहता है adil khan दुरानी, थूकती हूँ इसके मुंह पे। कहता है कि जिस दिन इसकी माँ मरी वो बिरयानी खा रही थी।
नहीं, प्रेस कॉन्फ्रेंस आप लोगों ने लिया, देखा हमने भी है यार उसको, सबको एक एक पॉइंट है हमारे पास।
कौन सी औलाद है, चाहे इंडिया ही नहीं बाहर भी, कौन सी औलाद है जिसकी माँ जिस दिन मर जाए वो खाना खाए? आपके सबके सामने सबूत है। उसने क्या बोला, उसकी माँ तीन बजे मरी, वो जाने रही जब तक मीडिया नहीं आएगी।
पठान का कुछ रिव्यूज चालू है।
और आपको लगता है कि मैं तब तक, आप लोग मीडिया वाले हो, सच का सच, सच का झूठ का झूठ आप लोग बताते हो। आप लोग कब पहुंचे? जब मैं ऊपर से नीचे आई बॉडी बांध के, मैं, मेरी अकेली मेरी फ्रेंड राश्री और फाल्गुन, नहीं आप नहीं थे, राश्री और मैं, मेरा भाई, हम लोग थे। तब मैं जब ऊपर से नीचे आई तब आप लोग नीचे थे ना? क्या ऐसा हुआ था कि जब आप आने के बाद मैं ऊपर गई थी? ऐसा नहीं हुआ था।
rakhi sawant जी एक सवाल ये है,
नहीं, पहला सवाल आप नहीं पूछेंगे। ये वो साड़ी है जो मैंने दस बार, दस बार पहनी। क्या आपको लगता है जिस दिन मेरी माँ मरी थी उस दिन मैं ऐसे हंस रही होगी? सेम साड़ी मैंने तीन तीन बार पहनी है, तो सेम साड़ी में कहीं खाना, राष्ट्र के घर पे खाना खाया होगा। वो वीडियो कल दिखा रहा, बोलते मैं लानत है, मैं तो विश्वास निकल गया जब जिसकी माँ मरी सेम साड़ी पहन के उसने खाना खाया। ये एक वीडियो, मैं गाना भी गा रही हूँ और एक दूसरा भी वीडियो, शांति से बैठी, साड़ी सेम है, वही साड़ी मैं दो तीन बार मैंने पहनी है।
देखिए आरोप तो लगते रहेंगे तो इतना राखी जी, लेकिन सवाल ये है, एक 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 एक
एक मिनट, सुनो, सुनो, एक मिनट। हाँ,
एक सवाल ले लीजिए सर का, सर का ले
लेकिन एक सवाल है, क्या अभी भी Adil को आप अपना हस्बैंड मानती है या फिर वापस हिंदू धर्म में आना चाहती है?
પહેલાનો क्वेश्चन ले ले।
ये वापस हिंदू धर्म में आना चाहती है?
नहीं, मैं आदिल को अपना हस्बैंड नहीं मानती हूँ अब, क्योंकि मैंने डाइवोर्स हम मैं फाइल कर रही हूँ। उन्होंने इतने घिनौने इल्ज़ाम मेरे पे लगाए हैं कि रितेश और मैं लंदन में एक कमरे में थे, तू तेरे आप छुपाने के लिए मेरे पे इल्ज़ाम लगा रहा है। मैं तो लॉयल हूँ, रितेश ने तो सब बता दिया कि मैं तो लंदन गया ही नहीं हूँ। रितेश ने तो बता दिया, आपके सामने बोल दिया उसका पासपोर्ट का। और नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, पहले मुझे कंप्लीट करने दो।
और बाकी है? बोलो बोलो।
मैं तो लॉयल थी, मैं तो जब से शादी करी आदिल के साथ रितेश को मिली भी नहीं। मैं तो लॉयल थी, मैंने निकाह किया और मैं इस्लाम कभी नहीं छोड़ूंगी। बहुत जल्दी आपको 25 तारीख को एक गुड न्यूज़ मिलेगा जो मैं अभी नहीं बताऊंगी। वो खुदा ने मुझ पर रहम किया है क्योंकि मैं नमाजी हूँ। तो फिर वैसे ही हुआ ना, नहीं नहीं तो फिर वैसे ही हुआ ना। अगर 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 रितेश की शादी पहले हुई है, अगर उसका डाइवोर्स नहीं हुआ, अगर समझो मेरी उसके साथ शादी हुई तो मेरी भी शादी लीगल नहीं है। और, और मैं रितेश के बारे में कहना चाहती हूँ, रितेश बहुत अच्छा इंसान है। जब लॉकडाउन में मेरे पास खाना नहीं था, मेरे पास अनाज नहीं था, मेरी माँ को कोरोना हुआ, मेरी माँ को हॉस्पिटल पहुँचाने के लिए घर में एक रुपया नहीं, कहाँ से कमाऊँ, क्या करूँ। रितेश एक भगवान जैसे मेरी ज़िंदगी में आए, मेरी माँ का ऑपरेशन 4 बार कराया, करोड़ों रुपए खर्च किए। मैं वहाँ पे मैं एक ऐप पे जाती थी ताकि मुझे कुछ मिल जाए पैसे, मैं कोरोना के नाम में अनाज भरूं। वो बात, वो कहाँ कहाँ से अनाज मेरे घर में बेचता था, सब्जियां बेचता था कोरोना काल में। तो रितेश मेरी ज़िंदगी में एक भगवान की तरह आए, मेरी माँ का इतना सेवा किया, इतना इतना सर्जरी कराया, एंड तक मेरी माँ के ज़बान पे आदिल नहीं था, सिर्फ रितेश था।
अच्छा राखी, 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 आदिल का ये भी आरोप है कि आप हर किसी के पास जाके 3 लाख, 2 लाख, 1 लाख डोनेशन लेती थी अपने माँ के नाम को लेकर।
सुनो,
एक रेलेवेंट क्वेश्चन है थोड़ा,
काफी सारे नाम लिए थे।
सुनिए,
काफी लोगों से आपने सिर्फ अपनी माँ की सिंपैथी को दिखाकर किसी से 4 लाख लिए, किसी से 3 लाख लिए, किसी से 2 लाख लिए, ये डोनेशन आप लिया करती थी क्या?
मैम मेरा क्वेश्चन है, अक्सर लड़कियां
ए, जवाब देने देना भाई।
अगर मैं, अगर,
आपका टाइमिंग गलत है।
अगर मैं किसी से 2 लाख 3 लाख सब लेती हूँ मेरी माँ के नाम पे, तो सलमान भाई के पास मुझे भीख मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि भाई मेरी माँ को बचा लो। सलमान भाई ने इतना पैसा खर्च के मेरी माँ का ऑपरेशन किया कैंसर का कोरोना के टाइम पे, उसके बाद भी कैंसर बढ़ गया।
भरत मेहरा ने 3 लाख रुपए दिए डोनेशन, भरत मेहरा ने दिए।
और फिर, और फिर मैं जब मैं थक हार गई, मेरे पास अब पैसा नहीं है माँ का इलाज करने के लिए, मैं बैंकक्रफ्ट हो गई, मेरे पास नहीं है पैसा। मैंने भाई को बोला, भाई मेरी माँ को हॉस्पिटल में एडमिट करा दो, मैं बिग बॉस से आने के बाद कोमा चली गई है, कुछ करो भाई। तो भाई ने भरत जी,
भरत भाई मेहरा जो है, जो आपके राधे मीरा ट्रस्ट के चेयरमैन, उन्होंने मदद किया और इमीडिएटली पैसे ट्रांसफर किए क्रिटिकेयर हॉस्पिटल में नाम जोशी जी के पास, और उनकी माँ को बोला कि अभी के अभी शिफ्ट करो, एडमिट करो।
वो पूरा उन्होंने हॉस्पिटल का खर्च किया। मैंने किसी से कोई कैश नहीं लिया, ना मेरे अकाउंट में लिया। मैं एक ईमानदार लड़की हूँ। मैं मेहनत से इतने सालों से स्ट्रगल कर करके बॉलीवुड में टिकी हूँ आज तक। मुझे कोई जज ना करो। इसको स्टार बनना है, इसको बिग बॉस जाना है, इसको फिल्म स्टार बनना है। आदिल, चार वीडियो कर लोगे, सी ग्रेड की चार पांच फिल्में कर लोगे, गायब हो जाओगे एक दिन। एक लड़की को इतना बदनाम मत करो। पहले मैं नहीं आई थी, आज मैं जब उन्होंने कल आए, मुझ पे इल्ज़ाम लगाए, इसलिए मैं यहाँ पे आके उनके जवाब देने आई हूँ। और मैंने कोर्ट में पूरा पेश किया हुआ है। कहते हैं मुझे मारा है, वो लिपस्टिक के दाग है। पुलिस गलत है मुंबई की, मेडिकल रिपोर्ट गलत है।
मेडिकल रिपोर्ट है, that's a medical report. ये सवाल उससे कीजिए।
कितना कितना उन्होंने ये आठ महीने की शादी में मुझे उन्होंने इतना मारा है। कहते हैं कोई rakhi sawant को मार सकता है क्या? rakhi sawant हूँ मैं मीडिया के सामने। एंड ऑफ द डे मैं एक औरत हूँ, एंड ऑफ द डे मैं एक औरत हूँ। मैं एक, मैं बॉलीवुड में हूँ तो क्या हुआ? क्या मुझे न्याय मिलेगा? क्या मुझे जस्टिस मिलेगा?
राखी को न्याय मिलेगा।
मैं कोर्ट पर, हमारे हिंदुस्तान के कानून पर विश्वास रखती हूँ। मुझे मीडिया ट्रायल नहीं चाहिए। मैंने जो जो भी, मैं मैं बॉलीवुड में हूँ तो क्या मेरी कोई सच्चाई नहीं? क्या मैं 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 बॉलीवुड एक्ट्रेस हूँ तो क्या मुझे कोई हक नहीं है पुलिस स्टेशन जाने का? मेरे साथ गलत हुआ है, adil khan दुरानी ने किया है, मुझे इतना मारा पीटा टॉर्चर किया है शादीशुदा ज़िंदगी में, उनके इतने अफेयर्स रहे हैं, मैं इतना सारा हुआ है, लेकिन मैं कभी सामने नहीं आई। लेकिन जब मेरी माँ के साथ जब बुरा हुआ तब मैं आई हूँ सामने। मुझे जज मत करो, कोर्ट पे फैसला छोड़ो। नहीं, अगर फिजिकल रिपोर्ट नहीं था भाई तो आप मैसूर कोर्ट में, मैसूर पुलिस स्टेशन में जाइए।
आप कोर्ट का ट्रायल मत शुरू करो अगर
मैसूर पुलिस पुलिस की मैं मैं डीसीपी, एसीपी सबकी मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ कि इतने क्रिमिनल, ये इसके इतने रिकॉर्ड है, फिर भी इसकी बेल कैसे हो गई।
we are not here talk to about that.
दूसरी बात, क्या मैसूर पुलिस के पास कोई सबूत नहीं? अगर है, अगर नहीं होगा तो क्या इसको ऐसी जेल में डाल दिया? उस लड़की ने कुछ तो वीडियो दिए होंगे। अभी तो आपने मेरे वीडियो दिए देखे नहीं है जो आदिल ने 45 साइलेंस, मुझे बोलना है, ये मुझे बोलना है।
बस करो।
आदिल ने मेरे न्यूड वीडियो, आदिल खान दुरानी मेरे हस्बैंड, उसने मेरे न्यूड वीडियो 50-50 लैक्स, 40-47 लैक्स में मेरे हनीमून के टब में बैठी हूँ, बाथरूम में नहा रही हूँ, उनके साथ बिस्तर में हूँ, सारे वीडियो शूट कर करके एक अरब को बेचे, किसको बेचे, जिसका नाम है, मैंने आपको भेजा है
अभी नाम बताने की जरूरत नहीं, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम बाद में कोर्ट के लिए रखना चाहते हैं, प्लीज वो ट्रायल में लाई जाएंगी, अभी ट्रायल नहीं करेंगे हम।
मेरा न्यूड वीडियो
बताइए, last question, last question, last question बोल, हो गया आपके वाले टाइम।
बीवी का भेजा है। मैं रितेश को भी टैग करती हूँ, मैं लकी को भी टैग करती हूँ,
अरे भाई हो यार।
मैं, मैं फाल्गुनी को भी टैग करती हूँ, मैं राशि को भी टैग करती हूँ, मैं भाई को भी और मेरी भाभी को भी टैग करती हूँ।
और हाँ, वाहिद अली खान को भी टैग कर लेती है कभी कभी।
आदिल को इसीलिए नहीं टैग करती क्योंकि 6 महीने जेल में था, बाहर कौन देखेगा इंस्टाग्राम।
राखी अभी वापस आदिल कल प्रेस कॉन्फ्रेंस लेंगे, फिर परसों ऐसे
ये चलता रहेगा, आप लोगों के लिए काफी मसाला है, काफी मसाला है, चलने दो।
तो परसों मैं लूंगी ना, फिर
चलो
नहीं, परसों मैं लूंगी, तरसों वो प्रेस करेगा, फिर परसों मैं, नरसों मैं ले लूंगी प्रूफ के साथ।
नरसों में
आदिल ने कहा है, आदिल ने कहा है कि प्रधानमंत्री जी को गुहार करेंगे।
बोल दिया यार।
मैं सल्यूट करती हूँ मोदी जी, घर घर मोदी, हर हर मोदी। तो मैं गुहार करती हूँ, आपने जो 3 तलाक का कानून बनाया था, इसने मुझे मार, पहली बात तो इस्लाम कबूल कराया, मार मार के 2 तलाक उसने मेरे मुंह पे मारे हैं, तीसरा नहीं दिया है। तो मुझे भाई आप मेरे को खुला दिलवा दो।
नहीं नहीं, अच्छा ये राखी, राखी थोड़ा यहाँ क्लियर करेंगे क्या कि क्या rakhi sawant जी आपको आदिल दुरानी ने मार मार के इस्लाम कबूल कराया, क्या जबरदस्ती इस्लाम कबूल कराया, या निकाह में आप उसके प्यार के बाद, प्यार के बाद आप निकाह करना चाहती थी और इसलिए आपने इस्लाम कबूल किया? क्योंकि निकाह में इस्लाम की शरीयत है कि अगर आप निकाह पढ़ रहे हैं तो दोनों ही मुसलमान होना चाहिए और कलमा गो होना चाहिए। तो क्या आपने सिर्फ आदिल से निकाह करने के लिए आ,
मैंने, मैंने सिर्फ उन्हें कोर्ट मैरिज करने बोला था, लेकिन मुझे आ, म, आ, मैं प्रभु यीशु में थी, लेकिन मैं इस्लाम में आऊँगी ये मैंने नहीं सोचा था।
हाँ।
लेकिन उन्होंने शर्त रखी थी कि मैं निकाह करूँगा, आपको इस्लाम कबूल करना पड़ेगा। लेकिन मैं प्यार करती थी तो मैंने, आ, मुझे, मैंने जिना किया था उनके साथ, मतलब उन्होंने मेरे साथ, तो फिर मैंने इस्लाम कबूल किया और मैं इस्लाम में आई हूँ और मैं इस्लाम की रिस्पेक्ट करती हूँ और मरते दम तक मेरी शादी नहीं रहेगी, मेरा तलाक हो जाएगा, लेकिन मैं इस्लाम कभी नहीं छोड़ूंगी क्योंकि मैं अल्लाह को प्यार करती हूँ। आदमी गलत निकला है, इस्लाम बहुत अच्छा है। मैं इस्लाम को, मैं मुसलमानों को बहुत इज्जत करती हूँ। मैं एक मुसलमान हूँ और मरते दम तक रहूंगी।